Hello friends, welcome to my channel. गर्मियों में पसीने की वजह से हम बालों में जल्दी जल्दी शैम्पू करते हैं, जिसकी वजह से हमारे स्कैल्प का नेचुरल ऑयल निकल जाता है और हमारे बाल बिल्कुल ड्राई और अनमैनेजेबल हो जाते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपने शैम्पू में ऐसी कौन सी चीज़ें मिक्स करनी है जिसको लगाने के बाद आपके स्कैल्प का नेचुरल ऑयल भी बना रहेगा और आपके बालों की ग्रोथ भी दुगनी हो जाएगी। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हेयर केयर और स्किन केयर से रिलेटेड वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेना है शैम्पू। आपको जो भी शैम्पू यूज़ करते हैं आप उसे ले लीजिए। और फ्रेंड्स, इस तरह से मैं अपने बालों में लगा रही हूँ और मुझे ना अपने बालों का टेक्सचर भी काफ़ी ज़्यादा बदला हुआ लगा है, hair growth भी प्रमोट हुआ है। तो इसे आप ज़रूर यूज़ करिए। और इसको आप अगर आपके बालों में ऑयल लगा हुआ है ढेर सारा, तब भी आप इस तरह शैम्पू में इसको मिला करके लगा सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और जितनी बार आप शैम्पू करिए इन चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। तो सबसे पहले मैं इसमें डालने वाली हूँ sugar. Sugar dead skin cells को रिमूव करता है, हमारे स्कैल्प को पूरी तरह से क्लीन करता है, जिससे हमारे बालों की ग्रोथ अच्छी होती है, बाल सॉफ्ट और शाइनी हो जाते हैं। नेक्स्ट मैंने इसमें डाला है दो चम्मच गुलाब जल। गुलाब जल में नेचुरल कंडीशनिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो बालों का टेक्सचर इम्प्रूव करता है, इरिटेशन को रिड्यूस करता है, साथ ही में बालों को बढ़ने में मदद करता है। थर्ड इंग्रेडिएंट मैंने इसमें डाला है एलोवेरा जेल, जो बालों को सिल्की और सॉफ्ट बनाता है। ये हमारा जो शैम्पू बनकर तैयार हुआ है ना, ये ऑल इन वन पैक है। इससे आपको अच्छे से अपने स्कैल्प की मसाज करनी है। अगर आप सोच रहे हैं कि आपने इसमें शुगर डाला है तो आपके बालों में थोड़ी चिपचिपाहट होगी या कुछ भी होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप इससे अच्छे से अपने स्कैल्प को और पूरे बालों को साफ़ करिए और तुरंत वॉश कर लीजिए। फ़र्क आपको पहले ही वॉश में नज़र आएगा। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए। Bye bye.